नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, हुँ धर्मेश जांजमेरा, आप सवनु स्वागात करूछू। आजे आपने धुर्ण 10 विग्ण्यान विशय मां, प्रक्रन नंबर 10, प्रकाश, परावर्तन अन वक्री भवन नो अभ्यास करीशू। मित्रों, आजनों प्रथम टॉपीक रहाशे अरिसानू सुत्र। अरिसानू सुत्र एटले शू। अने अरिसानू सुत्र शू। छे ये आपने समझिये। आ सुत्र नो उप्योग अपड़े घणा बदा दाखलाओं मा अपड़े यानो उप्योग करीशू। सवती पेला सुत्र समझी लिए। तो अरिसानु सुत्र कोने केवाई। तो त्यानी व्याख्या केई कारीती आपीशकाई। के वस्तु अंतर यू। प्रतिभीम अंतर वी अने अरिसानी केंद्र लंबाई एफ वच्चेना सबन दर्शावता सुत्र ने अरिसानु सुत्र कहे छे। अरिसानु सुत्र येटलेशू। तो वस्तु अंतर यू। अवा वस्तु नो आपड़े जे अंतर छे। फ्रति बीम अंतर लंबा, बनने अरिशा में यह सुत्रों चे, तो वस्तु अंतर u, प्रति बीम अंतर लंबा, सुत्रों आप लो, खे, वक्त बीम अंतर लंबा, अरी शानू सुत्र कहे छे तो ये सुत्र कहे कि आ प्रमाणे नू छे 1 अपन यू प्लस 1 अपन वी बराबर 1 अपन एफ 1 upon u प्लस 1 upon v बराबर 1 upon f हवे यह प्लस छे इतला माटे तमे पहला 1 upon v अने पची 1 upon u करशो तो पन चाल शे बराबर सर्वालानो जे क्रम नो नियम चे यहनो पालन करी शकाई तो आ सुत्रनी मदथी तमे u, v अने f माथी कोई पन एक वस्तू शोधी होई तो शोधी शकाई छे मानी लोके u अने v नी किम्मत खबर होई तो तमे f शोधी शकाई छो अथवा v अने f नी किम्मत खबर होई तो u शोधी शकाई छे अने एज प्रमाणे u अने f खबर होई तो v शोधी शकाई छे हाँ सुत्र आपने याद करी राखेशु अने दाखलाव में यहना उप्योग करेशु बिजी बाबत अरिसा माटे केंद्र लंबा एफ अने वक्रता त्रिजिया कैपेटाल आर वच्चे नो सबन्षू छाए अरिसो एटले अवे मित्रो फरीती हुँ तमने याद कराओ के जहाँ पन अरिसो शब्द लखे होई त्या अपने अंतर गोड अरिसो पन समझवानो अन बहिर गोड अरिसो पन समझवानो तो बन्ने अरिसा माटे केंद्र लंबा एफ अने वक्रता त्रिजिया कैपेटाल आर वच्चनो सबन्षू छे तो जुओ सुत्रद्वाराय सबन्षब ज़्ये कैपेटाल आर बराबर टुएफ मतला वक्रता त्रिजिया एक कैंद्र लंबाई करता बम्नी छे आर बराबर टुएफ एक उदारन लोग के कैंद्र लंबाई माने लोके 5 सैंटे मिटर छे तो वक् अथ्वा तो ये उपन कई शकाए के स्मॉल एफ बराबर कैपिटाल आर भाग्या बे मतलब केंद्र लंबाई ये वक्रता त्रिज्या करता अड़धी छेम कई शकाए उदारन लिए जेम के कोई अरिशा माटे वक्रता त्रिज्या मानी लो के 20 सेंटीमीटर छे किटली छे 20 सेंटीमीटर तो तेनी केंद्र लंबाई किटली थशे तो आपने ये किम्मत मुग किए 20 भाग्या बे जवाब आवे 10 सेंटीमीटर तो केंद्र लंबाई 10 सेंटीमीटर कर थाए, तो in short, एम कई शकाए केंद्रे लंबाई वक्रता त्रिजया करता अढ़दी थाए, और वक्रता त्रिजया करता बमनी थाए, एम कई शकाए, ओके, हवे मित्रो त्रिजो टॉपिक खूब ज अगत्यानो टॉपिक छै, घणा बद्यां MCQ माटे, अने बे मासना एक सोट क्वेस्चन तरीके पन खुब जगत तेनों सवाल छे या खास याद राखी शू एचे अरिसानी मोटवनी हवे मोटवनी एटले शू तो मित्रो मोटवनी एटले के तमे आगलना टॉपिक मा भणी गया के अंतरगोड अरिसो होई के बहिरगोड अरिसो होई के पची समतल अरिसो होई तेमा वस्तूनू प्रतिभीम गणी वखत नानू मले चे गणी वखत मोटू मले चे अत्वा गणी वखत समान पन मले चे तो मोटवनी इबाबत दर्शावे चे के वस्तू करता प्रतिभीम मोटू छे के नानू छे ते मोटवनी ना अधारे नकी थाी शकाए पेला एनी व्याख्या समझेए पछी सुत्र समझेए अन पछी केटला कुदारन समझेए तो अरिसानी मुटवणी एटले शू तो व्याख्या आरित्यापी शकाए कि प्रतिभीमनी उचाई h- अने वस्तुनी उचाई h ना गुणोत्तर ने अरिसानी मुटवणी small m कहे छे मुटवणी ने अपड़े small m वडे दर्शा वीशू फरी थी व्याख्या जुओ प्रतिभीमनी उचाई h- अने वस्तुनी उचाई h ना गुणोत्तर ने अवे गुणोत्तर इटले शू गुणोत्तर इटले के भागाकार कौनो-कौनो भागाकार प्रतिभीमनी उचाई अने वस्तुनी उचाई ना भागाकार ने अरिसानी मुटवणी कहवाए तो आ वेक्याने आ रिते सुत्र सुरूपे लखी शकाई कि मुटवणी बराबर प्रतिभीमनी उचाई भागया वस्तुनी उचाई इन शोट जो संग्निया स्वरूपे न सुत्र स्वरूपे लखू होय तो small m बराबर h-अपोन h मुटवणी बराबर h-अपोन h आपने मुटवणीनु सुत्र मलियु हवे मित्रो फरिथी मुटवणीनु उदारन आपड़े समझिये मानीलो के कोई अरिसानी मुटवणी बे चे बे तो येनो मतलब हैं के ए वस्तुनु प्रतिभीम वस्तु करता बमुनु मलतू हशे औने जो कोई मुटवणीनी किम्मत 0.5 होय एटले के 1.5 होय एक दुत्याउस होय तो यहनो मतलब वस्तु करता प्रतिभीम अड़दू मलतू हशे अने जो मूटवणी नी किम्मत एक होई तो यहनो मतलब वस्तुनू प्रतिभीम वस्तु जेवडूज मली रिवचे एम केवाई जुओ मित्रो आ सुत्रने समझवानो प्रयत्न करो अटोमेटेकली तमने मूटवणी शू छे ख्यालावी जशे अन मूटवणी ना अधारे प्रतिभीम केवू मला चे यह पन ख्यालावी जशे जुओ की विरिटे अहिए है एच डेस आपन एच आ बन्ने नो भागाकार मूटवणी दर्श आवे छे हवे मित्रो अहिए यह समझवान हुए छे के प्रतिभीम नी उचाए और वस्तुनी उचाए जो समान होई तो पछी एच डेस आना एच नी किम्मत समान आवे और भागाकार मूटवणी दर्श आवे आठ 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 आवे के जो प्रतिभीम नी उचाए वस्तु करता ओची होई इतले के एच डेस नी किम्मत ना नी होई और एच नी किम्मत मूटी होई तो घणितनी भाशा मां अन्स नानो के वाई और छेद मूटों के वाई तो भागाकार हमेशा एक करता ओचाए तो मूटवणी नी किम्मत ए च्रीया निया ध्या होगती थाटा मम, पैमिनलरा झाला गाल्या होटी ना मैं उन्स पीवाखी होटी,언र फ्रस्तिकर थी थी कितीस तब भुदी. आणी Cheニ किम्मत ना नहीं थशे आणी गणितनी भाशा मा जोहिए तो अंश मोटो गणाय आणी छेद नावनो गणाय तो ए वखत ये भागाकार एक करता पण मोटो आवे एटोली सोने नी किम्मत गेटर फेन वन थाए एक करता पण मोटी अने मोटवनेनी किम्मत जो एक करता मोटू आवे तो पची प्रतिबिन मी उँचाय वस्तु करता वधू छेम कही शकाए क्या लावा छे मित्रो टूंक माँ एटलू याद राखीशू के जो मुटवनेनी किममत एक आवे तो वस्तु जेटलूत प्रतिवीम मड़े छे तेम केवाए मुटवनेनी किममत एक करता उची आवे तो प्रतिवीम वस्तुनी उउच्याई करता उछु आवे छे तेम कहवाई अने मोटवनी किम्मद जो एक करता वधू आवे तो प्रतिबिम नी उच्याई वस्तुनी उच्याई करता वधू छे तेम कहवाई आ त्रन बाबत आपड़े याद राखिशू आणि प्रेक्टिस अगलना टोपिक मां आपड़े करी शुँँ बीजी बाबत के मोटवणी ने आ रितिये पण मेडवी शक्के जमके तथा वस्तु अंतर यू अने प्रति अंतर वी द्वारा पण मोटवणी एम मेडवी शकाई छे मोटवणी मेडवा माटे तम्ये वस्तु अंतर यू अने वी नो पंविक करी शकू चो आ सुत्र नी मदथी जू हो कियू सुत्र वी बराबर माइनस वी अपण यू आ्पण मोटवणी एम शकू चो जवाब उपर अने नीचे शर्खो जाउशे तो तमारी पासे जो प्रतिभ मंतर होई तो अपन तम्हें मुटवणी मिढवी शको चो ओके मित्रों हवे बीजी एक बाबत अहीं आपड़े मित्रों लास्ट वीडियो नी अंदर गोली अरिसा माटे कार्ती जेन संग्न्या प्रणाली भने हाता अपने याद तो हशे जो याद नथी तो हवे पच्छी नो मुखीशू और सिधीज मुखीशू एटले वस्तुनी उचाए आपड़े प्लस लेवानी रेशे और जो प्रतिभीम आपने मुख्य अक्ष्णी नीचे मल से तो तो ते माइनस लेवानू रेशे एटले एच डेस नी किम्मत माइनस होई शके के जारे प्रतिभीम नीचे मल होई तो अन प्रतिभीम उपर मले तो अन जो प्रतिभीम उपर मले तो एच डेस नी किम्मत प्लस थाए बराबर यह आप सवजानों चो तो अवे मोटवनी ना किस्सा मा मित्रो एटलू याद राखिए कि आज ये वस्तुनी उचाए छे एच ये हम्मेशा प्लस थाए यहन हवे वाद करिए एच डेस नी तो एच डेस नी किम्म वाद करता होई ये तो प्रतिभीम नी उचाए मित्रो गणी वखत प्रतिभीम नीचे तरफ मले चे उल्टू मले चे अने गणी वखत आपड़े ये पन जो ये उचे के सिधू मले चे उपर नी तरफ मले चे एटले प प्रतिबीम नीचे तरफ मलाएचे, मुख्यक्ष नी उपर तरफ एटले के चट्यु प्रतिबीम मला चें तो पथी उपर प्लास था खे अने नीचे पन प्लास था खे अनव जवाब पन प्लास आव हम मुट्अवणी नी किम्मत धन मलशे एटले के प्लास मलशे तो अन्य यह मित्रो एकल्ड है ર્રહે કે મૂટવણેની કિમત જો માઇનેની કિમત જો માઈનેને કિમત જો માઈને કિમતં નીચે મળે इटले के उल्टू मले चे अने जो मोटवणीनी किम्मत तमने धन मले इटले के प्लास मले तो समझवानू कि प्रतिभीम तमने सिधू मले चे चत्तू मले चे मोटवनेनी किम्मत माइनस मले तो प्रतिभीम तमने उल्टू मले छेम समझवानू अन्य मोटवनेनी किम्मत धन मले तो प्रतिभीम चत्तू मले छेम समझवानू चलो, आनो उप्योग करीने हवे पच्छुनू एक कोष्टक समझी है, खूब अगत्यनों टॉपिक छे मित्रो, Most IMP, Objective प्रकार ना सवालों मा, खाली जग्या मा, अथ्वा खराखोटा मा, अथ्वा MCQ मा, पूछी शकाई, एवो खूब अगत्यनों टॉपिक छे, आने बहु जरूरी छे, चलो, शरूवाद करिया मित्रो, तो मुटवनी किम्मत आपी छोई, जुवर टोपिक छुछे, मुटवनी अधारीत, प्रतिभिमनों प्रकार नक्की करवानों, अने परिमाण, परिमाण, इटले शू, प्रतिभिमनों, कद, अने अरिसानो प्रकार पण नक्की करवानू, मुटवणीना आधारे, जुँ ओके विरीते, पहली बाबत, कि मानी लोके मुटवणीनी किम्मत प्लास एक होई, तो प्रतिभिमनो प्रकार केवो अशे, परिमान केवो अशे, अने अरिसानो प्रकार केवो अशे, समझे, मुट किम्मत किटली छेते तमने चिन्हाना आधारे प्रतिभीमनों प्रकार खबर पड़ी जशे अन्य किम्मत ना आधारे तमने प्रतिभीमनों कद खबर पड़ी जशे जुँग की विरिते साउथी पहला चिनहा जुओ, चिनहा कईू छे मुटवणी नू प्लस, एटले के धान छे, जो धान होए, हवा मुटवणी ना सुत्र नो पण थोड़ो अभ्यास अपड़े करता जिये, एम नी किम्मत धन क्या रावे मित्रो, जयरे उपर नी किम्मत धन होई तो, क्यमके नीचे तो हम्मेशा धन अजुआए, उपर एई प्लस होई, नीचे प्लस होई, तो ज एम नी किम्मत प्लस थाए, तो मुटवणी नी किम्मत प्लस छे नो मतलब प्रती भीम आपने प्लस मा प्रतिभीम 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 प् खिंह ना थारे मूटउणियनी चिनह प्लस छह अ एटले आब आसियान चत्तू छेंंग कहीं सकते हैं ऑकें ओकें अब एक छए मूटउणियनी किम्मत जुओं मित्रों किम्मत किटली छहे एक अब मूटउणियनी किम्मत 1 क्या रहे थायए जो असुत्रन अभ्यास करो मोटाओनेनी किम्मत मित्रो एक क्यारे थशे के जारे हच डेश औने हच समान होई तो कैंसल थाई ने एक थाई मतलब प्रतिभीम नी उचाए न वस्तु नी उचाए समान छे तो अज किम्मत एक मड़े तो जुँ आईया किम्मत एक कच चे आईया किम्मत किटली चे एक तो आयम कही शकाए कि प्रतिभीमनू कद इटले के परिमाण वस्तु जिवडू जशे वस्तु जेटलूज आईया प्रतिभीम मड़े चे यहम कही शकाए प्लस एक ना आधारे आईया एक लखी चे किम्मत एक आधारे कही शकाए कि प्रतिभीम वस्तु जिवडू जशे हो मित्रों एवो कयो अरिसो छे कि जे आपने प्रतिभीम आभासी चत्तु न वस्तु जिवडू जापे चे याद करो आपणी पासे त्रण ओप्शन छे अरिसाना प्रकार मां सम्तल अरिसो कातो अंतर गोल अरिसो कातो बहिर गोल अरिसो अपड़े अरिसाना अभ्यास करी चुकिया छी है तो तमने जो ध्यानती अभ्यास करे होई तो याद आवशे कि मात्र सम्तल अरिसो एवो छे कि जे आपने आभासी चत्तु औन वस्तु जेवडूज प्रतिभीम आपे छे तो आना आधारे तमें अरिसाना प्रकार सुधी पहुची शको चो सम्तल अरिसो क्यालाव मित्रो चलो आगलनो टोपिक जुए के माइनस एक मुटाउणी होई तो प्रतिभीम केवुँ हशे अने केवड़ु हशे तो मित्रो जुओ चिनह कईू छे या माइनस तो यहना आधारे म कई शकाए के मुटाउणी नी किम्मत माइनस मा होई तो यहनो मतलब हैं के ए वास्तविकान उल्टू प्रतिभीम मल से जहम उपर केम प्लास ना आधारे आभासियाना चत्तु नक्की करियू यहम माइनस ना आधारे शु नक्की करवानू वास्तविकान उल्टू प्रतिभीम होई तो माइनस ना आधारे कई शकाए के वास्तविकान उल्टू प्रती बीम तमना जोहा मढशे वाश्तावईक उल्टूहने वस्तु 최근 फ़िमाण कहँ क्च उव्डू से कई अरीत 봐 तो इस दो मोट तो क Oh Which routes सब्सक्राद बी Giving वक्रता केंद्रा C उपर वस्तुने मूखिये है तो त्यानू प्रतिभीम C उपर ज मले वास्तवीक उल्टु अनवस्तु जेवडू ज मले जुँँ वास्तवीक उल्टु अनवस्तु ना परिमान जिटलू ज मले तो अंतर गोल अरी सामा पोसिबल छे तो जहारे मुटवणे किम्मत माइनस एक होई मित्रो माइनस एक तो वास्तविक उल्टु अन वस्तुना कज जेवडु थाए अने ये अंतर गोळ अरिसामा पॉसिबल छे चलो मूटवनेनी किम्मत गेटर देन वन होई एक करता वधु अने माइनस वए रून होई तो जो रून ना अधारशु कई शकाए वास्तविक उल्टु ये तो अवे आपड़े फिक्स याद राखवानू कि माइनस वास्तविक उल्टु अने प्लस होई तो आभासी चत्तु अने मूटवनेन किम्मत केटली चे मित्रो आना ध्यानती समझे तमे गेटर देन वन मतलब एक करता पण वधु अने मूटवनेनी किम्मत जो एक करता वधु होई तो प्रतिभीम मूटु ज मले वस्तु करता मूटु प्रतिभीम ज मलशे तो रून ना अधार वास्तविक उ प्रतिविक सा जुवा लेकों, प्रतिविक लिए होलैसा मुट उपेशा में, अर्य चीदविक उल्टी મળશ્ય अન વસ્ટુ કરતા પણ મૂટુ જોવા મળશે એ પણ તમને યાત કરા વિદે जुओ मित्रो आपणे जारे सी थी वधारे नजीक वस्तुने मुख्या चे तो प्रतिवी तमने वास्तविक उल्टु अने वस्तु करता पण मूटु जोवा मला चे अंतर गोल अरिशाना किस सामाई ओके चलो त्रीजी बाबत के लेस्देन वन अना रून होई तो मतलब मोटवनी एक करता पण ओची होई अना माइनस मा होई तो जुओ माइनस ना अधारे शू कही शकाए वास्तविक उल्टु अने एक करता पण ओची किम्मत छे तो शू कही शकाए नानू प्रतिवीम तो व अंतर्गोल अरिसामा कई जग्ये वस्तुने मुखवा थी वास्तविक उल्टु अना नानू प्रतिवीम जोवा मले तो तम्हे वक्रता केंद्र सी थी थी थोड़े दूर वस्तुने मुखषो जुओ तमने ये पण याद कराविदो जुओ अईनस तम्हे अननत अंतरे जो तो बंग्षो त्यारे तमने वास्तविक उल्टु अना नानू प्रतिवीम जोवा मले शे अंतर्गोल अरिसाना किसामा उके येरा पचैनि बाबत एक करता मुटू होई, गेटर जुदेन जो तो सी मूटनी किम्मत एक करता मुटी है आनने धन होई तो ज सनने फीम टन दन छे अब्हसी चत्टु जो आशे एक करताा मुट होज तो पची मूटवणी जे छे मुटवणी एक करता मुटी छे तो प्रतिबीम organize प्रति प्रतिबीम प्रतिबीम जोवा मल गशे तो आपणावर जवाब छे आपणाव करता डि Between Allah प्रतिवीम जोईव तो अभ्यास करें अशे प्रेक्टिस करें तो तम्हें आ निरिणाई सुधी पहुचे शक्ष अंतरगोल अरिसो अंतरगोल अरिसा मा तमने अभासी चत्तो न मोटु प्रतिवीम जोवा मले जुव आपने याद करें जुव आईए आचे अंतरगोल अरिसो जेमा आपड़े मुख्ये केंदर एफ नी नजीक वस्तु मुख्ये तो आपने प्रतिवीम के उव मले अभासी चत्तु अने मोटु जुव आईए अंतरगोल अरिसा मा अभासी चत्तु अने मोटु प्रतिवीम जोवा मलसे अंतरगोल जो मोटवणी किम्मत एक करता पन ओची होगंगी अने धन होग तो यो धन छ तो जावब आव दे धन gonna एक करता ओची भाहाल पन खमड़ोणी करत गाले जम् line गाली cavalryman निया न उची हां चीपा उची-पन दी तो अगी हां ଣઅག umm હ્ક્ં એ પ્વાને 6 ઉસ્ત ઉડીંસલીષં શ્તીં જ્પુતુંને 6 . तो ऑपन तमने आभासी चत्तुपनना नानुज प्रतिभीम ज behavior जोमल शे बहीरगोल अरीसाना किस्वा मंध तुमित्रो एम कई शकाए के बहिर गोड अरिसाना किस्सामा तमने आभासी चत्तुना नानू प्रतिभीम जोवा मडशे ए वक्षते मुटवणी कितली आवे लेस देन वन एक करता पण ओची अने धन जोवा मलशे क्या लाविग्यो मित्रो आम मुटवणी नी किम्मत अने मुटवणी ना चिन्ह ना आधारे तम्ये प्रतिभीम नो प्रकार अने प्रतिभीम नो परिमाण नक्की करी शको अने अरिसानो प्रकार पन नक्की करी शको जो अमुष्ट आएमपी टोपिक छे, आपड़े याद करी लिए कि मुटवणी मा जो चिनह प्लस होई, तो आभासी चत्तू जवाब आवे, और माइनस होई, तो वास्तवे कुल्टू आवे, और बिजी बाबद, मुटवणी नी किम्मत जो एक होई, तो वस्तू जिवडूज, प्रतिबीमनू कद छेम समझवानू, और जो किम्मत एक करता ओची होई, तो प्रतिबीम नानू समझवानू, और किम्मत एक करता वधू होई, तो कद मुटू समझवानू, और आणा आधारे, और आगालना वीडियो मा जे मैं समझायू छे, आणा आधारे तमें आरिसानो प्रकार नक्की करी शक्षो, खुबज IMP टोपिक छे, तो आशा राखू के तम्हें यहनी प्रेक्टिस कर शो, आने आ वीडियो तमने गमियों होशे, आने तमने उप्योगी पण थाई रेशे, यह मने विश्वास छे, हवे आपने मली शू, नेक्स्ट वीडियो मा, नेक्स् परेट.